Hello everyone, welcome to my channel prischatterbox. आज मैं मॉर्निंग मॉर्निंग उठ चुकी हूँ और अभी टाइम हो रहा है 5:10, क्योंकि रात भर सो नहीं पाई। बहुत ही दांत में पेन हो रहा है और लगातार 3-4 दिन से हो रहा है। और आज डॉक्टर के पास जाना है 10:30 में, क्योंकि आज करने वाला है।
रूट कैनल।
तो उसी डर से मैं रात भर नहीं सो पाई कि दांत में सुइया लगाएंगे, ना जाने कितना लगेगा। वही सोच सोच के रात भर सो नहीं पाई। लग रहा था कि और भी दर्द मेरा ज़्यादा बढ़ रहा है। उसी टेंशन से मैं उठ चुकी हूँ आज जल्दी, और ताकि मैं जल्दी उठ चुकी हूँ तो क्यों ना सारा घर का काम कर लेते हैं और किचन का काम भी ख़त्म कर लेते हैं। सो इसलिए मैं उठ चुकी हूँ और देखते हैं कि डॉक्टर के पास जाने के बाद क्या हाल होता है मेरा। चलिए तो अब काम कर लेते हैं जल्दी जल्दी सब कुछ। मॉर्निंग का व्यू थोड़ा दिखा देती हूँ मैं। जल्दी उठने से ऐसे अच्छा लगता है, दिन बहुत ही बड़ा बड़ा सा लगता है और अच्छा लगता है मन से भी। घर में अभी सब सो ही रहा है, घर में देख लीजिए सब सो रहा है।
सो मैं अभी घर का काम कर लेती हूँ जल्दी जल्दी।
सो मैं अभी थोड़ा सा रेस्ट कर रही हूँ, फिर उसके बाद मुझे किचन में जाना है और पूरा दिन का खाना भी रेडी करना है। मैं चावल को चढ़ा दिया, अब मैं बाकी जो भी सब्जी जो भी कुछ करने वाली हूँ उसको मैं पहले रेडी कर लेती हूँ, फिर मैं स्टार्ट करूँगी। मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट के लिए मैंने रेडी कर लिया है, aalu ka sabji बनाऊंगी और Puri बनाऊंगी। एक साइड में मैं ब्रेकफास्ट बना रही हूँ और दूसरे साइड में मैं दिन के लिए चावल चढ़ा दिया ताकि जल्दी जल्दी हो जाए। टिक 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 टिक, तेरा क्या होगा कालिया, यानी मैं अभी तक सब लोग सो रहा है। कितना अच्छा लगता है ना कि मॉर्निंग मॉर्निंग उठने के बाद ही टेबल में ब्रेकफास्ट रेडी, लंच रेडी, सब कुछ रेडी। कितना खुश हो जाते हैं मन। हंस लो बेटा हंस लो, जितना हंसना है 10:30 से पहले हंस लो, फिर उसके बाद शायद हंसने के लिए तुम्हारा दांत नहीं बचेगा।
फाइनली ब्रेकफास्ट बन के रेडी है। अब घर का सारे लोग जब उठेंगे तब आके करके ब्रेकफास्ट कर लेंगे। मैं अपना रख देती हूँ। ब्रेकफास्ट तो बन के रेडी हो गया है। अब दिन का लंच बनाने के बारे में सोच रही हूँ कि फिश बनाऊँ और mix vegetable, dal और karela का baruaa। क्या है कि जो फिश आया है मैं वो फिश कभी नहीं खाया, आज फर्स्ट टाइम मैं ट्राई करूँगी। ये फिश आया है मेरे बहन के घर से। मेरे जो सिस्टर है वो ये फिश स्पेशली मेरे लिए भेजे है कि इसको मैं ट्राई करूँ खा के, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी है और लाजवाब बनता भी है। रेसिपी भी वही बता दी है, तो उस स्टाइल से बना के देखते हैं कैसे बनता है।
आज मैं बनाऊंगी मिक्स्ड वेजिटेबल, karela का baruaa और ये मछली को मैं आज ट्राई करने वाली हूँ जिसका नाम है pangas tangra। और dal भी बनाना है क्योंकि रचित के लिए मुझे dal बनाना पड़ता है, तो dal भी बनेगा।
फिश में थोड़ा नमक, हल्दी और सरसों तेल देके इसको मैं इसको मैरिनेट करके ऐसे रख दूंगी 10 मिनट के लिए। सरसों तेल इसलिए दिया जाता है ताकि इसको जब हम लोग फ्राई करेंगे तो इससे ज़्यादा छींटा ना आए। ये मेरी सिस्टर ही बताई है। अभी मैं कढ़ाई में सरसों तेल डाल दिया और इसको मुझे फ्राई करना है। और स्पेशली इसके लिए बोला गया कि जब भी मैं फिश को कढ़ाई में दूँ मैं तुरंत उसको ढक दूँ, क्योंकि उससे बहुत छींटा आएगा। तो मैं इसको दे के उसको ढक के मैं यहाँ से जाऊँगी। और तेल जो है वो बहुत ही गर्म होना चाहिए, ये भी बोल दिया है। तब तक फिश फ्राई होते रहे। तो आज मैं मिलवाने वाली हूँ मेरी मम्मी से, जो कि कल आई है, और वो आई है दुर्गा पूजा के सबको कपड़ा देने के लिए। तो कल इवनिंग में आई है, अभी तो अभी उठू नहीं है, जब उठेंगे तो आप सबके साथ मिला देंगे। Good morning. हटो यहाँ से।
क्या बोल रहा?
आज मॉर्निंग में बना है Puri और aalu ka sabji. हटो हटो यहाँ से हटो।
क्या?
Puri और aalu ka sabji.
<laughs> मैं भी बस कर रहा था। बाबू बोल रहे हैं कि मुझे बहुत भूख लगा है। एक्चुअली उसको ऐसे ही होता है, मतलब मॉर्निंग में वो जब भी वो उठ जाएगा उसको तुरंत ही उसको भूख लग जाता है। और स्पेशली अगर जान जाए कि उसका मनपसंद कुछ खाना बना है तब तो और भी फर्स्ट उसको भूख लग जाता है। तो उठ के ही मुझे पूछ लिया है कि क्या खाना बना है ब्रेकफास्ट में, तो मैंने जैसे बोल दिया कि Puri और aalu ka sabji, वैसे बोल दिया कि मुझे बहुत जोर से भूख लगा है। अब गया है फ्रेश होने के लिए, अब आके उसको भूख लग गया है। फिश बनाने के लिए मैंने ऐसे करके आलू काट लिया है, आधी लहसुन को मैश कर लिया, टमाटो रख दिया, प्याज और तेजपत्ता, सूखा मिर्ची और गोटा गरम मसाला। जिस तेल में मैंने मछली को फ्राई किया उसी तेल में अभी डालूंगी मैं गोटा गरम मसाला को, तेजपत्ता और सूखा मिर्ची। अब मैं इसमें प्याज डालूंगी। प्याज का थोड़ा सा रेड कलर हो जाएगा तब तक मैं इसको फ्राई करते रहूंगी। प्याज का कलर थोड़ा रेड हो गया। अब मैं इसमें आलू डाल दूंगी। अब मैं इसमें डालूंगी टमाटर, इसके साथ ऐड कर दूंगी आधी और लहसुन। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी नमक, हल्दी, जीरा पाउडर। कलर करने के लिए थोड़ा सा देखने में अच्छा लगेगा तो थोड़ा कश्मीरी मिर्च, लाल मिर्च, ये सब करके मैं थोड़ा चला लूंगी। सबको एक साथ मिलाकर इसको मैं ढक दूंगी। अब ये धीरे धीरे होते रहे और मैं अपना ब्रेकफास्ट भी कंप्लीट कर लूंगी। वो लोग मेरे लिए इंतजार कर रहे हैं टेबल में। लगभग ये हो चुका है, सारा मसाला सीज गया है। अब इसमें मैं डालूंगी पानी। इसमें ऐड कर दूंगी अभी फिश।
उतारने के टाइम में थोड़ा सा गरम मसाला देके इसको उतार देना है। देख के तो लग रहा है बहुत ही अच्छा बना है। आप खाने के टाइम में पता चलेगा कि ये कितना टेस्टी हुआ है कि नहीं। सो गुड मॉर्निंग रचित से गुड मॉर्निंग। नहीं, उसका मूड अच्छा नहीं है, नींद से उठने के बाद उसको ये सब अच्छा नहीं लगता है। सो अब मैं मिलाने वाली हूँ मेरी मम्मी से, और मेरी मम्मी है, ये है मम्मी। मम्मी <laughs> और ये रचित रौनक बैठ गया है अपने घर। मम्मी ब्रेकफास्ट सर्व कर रही है, सबको दे रही है। और तो मछली बन के रेडी हो गया है। अभी भी 2 आइटम मेरा बाकी है, तो फटाफट बना लेते हैं, फिर उसके बाद मुझे बाहर जाना भी है। फाइनली मेरा टाइम हो गया है डॉक्टर साहब के पास जाने के लिए। मैं अभी जा रही हूँ, देखती हूँ क्या होता है। ये रहा डॉक्टर साहब का क्लिनिक।
तो मेरा रूट कैनल हो गया है, अब मैं घर के तरफ जा रही हूँ। काफ़ी पेन हो रहा है इसलिए अच्छा नहीं लग रहा है बोलने के लिए।
सो गाइज, मैं नहा धो के रेडी होके एकदम बैठी हुई हूँ का है, और 5 दिन के बाद फिर से मुझे जाने के लिए बोला है कि उस दिन वो कैप लगा देंगे। दिन में जो लंच बना है, स्पेशली जो फिश का आइटम बना है, जो मैं नया आज ट्राई किया है, उसको मुझे सुनना है सबको खाना खाने के बाद कि कैसे बना है। तो वो भी मुझे थोड़ा सा एक्साइटमेंट है कि थोड़ा सा सुनती हूँ कि कैसे बना है। बोलो कैसा लगा ये मछली खा के, ये बोल रही।
ये पीस खा के अच्छा लगा क्योंकि ये पीस मैं फर्स्ट टाइम खा रहा हूँ। ये पीस इसके पहले
ये फिश मुझे इतना अच्छा लगा है, मन कर रहा है कल भी यही फिश खाऊं।
<laughs> ये कैसा बात हो गया। अच्छा, यानी यस यस यस, मेरा मछली बनाना सक्सेस हो गया। और नेक्स्ट टाइम, अच्छा यानी नेक्स्ट टाइम खाने का इन लोगों का इंटरेस्ट रह गया, मतलब नेक्स्ट टाइम भी होगा।
नहीं, अच्छा पीस है ये।
सो गाइज, मैं अपना ब्लॉग को यहीं पे एंड करूँगी। क्यों एंड कर रही हूँ ये मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में ज़रूर बताऊँगी। सो अभी मैं अपना ब्लॉग को यहीं पे एंड करने वाली हूँ। और जो pangas tangra मछली है वो खा के हम लोगों को तो बहुत अच्छा लगा। आप लोग भी ट्राई कीजिए, बनाइए, और कैसे लग रहा है, कैसे लगा है ये खा के, ये भी आप ज़रूर बताइएगा कमेंट करके।
सो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा ये ब्लॉग कमेंट करके बताइएगा और please like me, comment me, love me and subscribe me. आज तब यहीं तक, अगले फिर मिलेंगे फिर नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। तब तक खुश रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और दुनिया पे राज कीजिए। तब तक टाटा, बाय बाय।